सुमित बताइए।
शुक्रिया मेहर। आप होटल शेयर की बात भी कर रहे थे तो होटल स्पेस से एक शेयर चुन के लाया है। जो होटल है वो है अडवाणी होटल, रमादा के नाम से इसकी प्रॉपर्टीज और मेजर प्रॉपर्टी जो इसकी प्राइम लोकेशन पर है, सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेटर है वो गोवा प्रॉपर्टी है। एक बड़े रेवेन्यूज़ वहाँ से आते हैं। जिस तरह का माहौल है, फिर तरह की छुट्टियाँ भी चल रही हैं, आने वाला सीजन भी कंपनी के लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। बहरहाल पिछली तिमाही में कंपनी का जो मुनाफा है वो दोगुना होता हुआ दिखाई पड़ा था YoY basis पर। ऑपरेटिंग फ्रंट पर भी जो परफॉर्मेंस है करीब करीब 50% की एक बढ़त आते हुए दिखाई पड़ी। सीक्वेंशियली भी देख लीजिए आप, चाहे YoY basis पर देख लीजिए, दोनों ही लिहाज से कंपनी के मुनाफे में एक जोरदार उछाल था। ऑपरेटिंग फ्रंट पर भी करीब 50% YoY basis पर और 40 से 45% Q on Q basis पर कंपनी के नंबर से उछाल आता हुआ दिखाई पड़ा। अहम चीज़, कंपनी की जो इंटरेस्ट कॉस्ट है वो बहुत तेज़ी से रिड्यूस हुई है। पिछले एक साल के दौरान इंटरेस्ट कॉस्ट को कंपनी ने आधा कर दिया है और सीक्वेंशियली भी देखें लगातार पिछले 3 तिमाही से जो कंपनी की इंटरेस्ट कॉस्ट है वो लगातार रिड्यूस होते हुए दिखाई पड़ रही है और अपने मिनिमल लेवल के आसपास आ चुकी है। दूसरा, क्योंकि इंटरेस्ट कॉस्ट को ईज आउट कर रही है और ऑपरेटिंग परफॉर्मेंस भी इंप्रूव हो रही है तो बॉटम लाइन पर साफ तौर पर रिफ्लेक्शन आ रहा है। कंपनी ने पिछले 3 क्वार्टर से कोई कैपेसिटी एडिशन नहीं किया, लेकिन उसके बावजूद भी नंबर्स अच्छे आ रहे हैं। ये कंपनी ने अपने बुक्स के अपने इस तिमाही की रिजल्ट्स के अंदर मेंशन भी किया है। क्योंकि ये छुट्टियों का सीजन है तो Q1 के लिए भी एक अनुमान लगाया जा रहा है कि नंबर्स और ज्यादा बेहतर होते हुए दिखाई पड़ सकते हैं और हो सकता है कंपनी अपनी गोवा यूनिट से और अच्छी परफॉर्मेंस आने वाले समय में देता हुआ दिखाई पड़े। इसके अलावा FY17 के अनुमानित EPS करीब 3.5 रुपए के आसपास, जो कि करीब अभी 1.5 रुपए के आसपास है, ये दोगुनी होकर 3-3.5 रुपए के आसपास रहने का अनुमान लगाया जा रहा है और 15 के मल्टीपल पर शेयर ट्रेड कर रहा है।
जी जी जी,
सादिफ की एक रिपोर्ट को रिफर किया गया, उनका मानना है करीब 75 रुपए तक के टारगेट्स इस शेयर में आने वाले समय में देखने को मिल सकते हैं।
okay, the possible target of 75 इस स्टॉक पे आप एक आउटलुक बना सकते हैं। सुमित, बहुत बहुत शुक्रिया। मार्केट्स अगर आप देखें अपने आप को थोड़ा सा स्टेबलाइज करते हुए इस रेंज में, लेकिन इस बीच हमारा जो Zee Business का पैनल है आज के इस सबसे बड़े दिन और थोड़ा सा बड़ा हो चुका है। मिस्टर पंकज टिबरीवाल हमारे साथ जुड़े हैं equity Kotak equity market exactly अगर आप देखें कोटक म्यूचुअल फंड से बात करने के लिए, साथ ही साथ मिस्टर प्रदीप गुप्ता हमारे साथ हैं और साथ ही साथ टेक्निकल से बातचीत करने के लिए हमारे साथ मिस्टर प्रदीप होचंदानी भी हैं। लेकिन एक बार अगर आप देखें, मैं जरा Nifty bank Nifty I mean उस पर आना चाहूँगा। स्ट्राइकिंग पॉइंट यही है आज का कि यहाँ से एग्जैक्टली रिस्क रिवॉर्ड रेशो कितना है, यहाँ से बाजार ऊपर आपके लिए कितने I mean scope खोलता है पैसा कमाने के, और कितना अगर आप देखें आपके पास रिस्क है। 17,785 पर आपका सबसे बड़ा इंडेक्स ऑलमोस्ट डे हाई पे कारोबार कर रहा है। मिस्टर गुप्ता, पहली चीज़ आपसे पूछना चाहूँगा, एक बड़ा दिन है और मिस्टर गवर्नर क्या करेंगे इस पर तो नज़र सबकी है ही, वो खुद रहेंगे या नहीं रहेंगे आरबीआई गवर्नर के तौर पर, बाजार का इस बार इंटरेस्ट ये भी है। बैंक्स बड़े क्रिटिकल फेज पे हैं, विश्वास धीरे धीरे पीएसयू बैंक्स पे लौट रहा है और प्राइवेट बैंकिंग स्पेस काफी वाइब्रेंट है इस वक्त। आपको अपॉर्चुनिटी कहां नजर आ रही है इस वक्त बैंकिंग में?
मेरा ये मानना है कि अभी जो आज बड़ा इवेंट जैसे अपने सब बात कर रहे हैं, तो जहाँ तक इस इवेंट की बात करूँ तो मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा कुछ चेंजेस आने वाले हैं उसमें। जहाँ तक बैंकिंग सेक्टर की बात है, पीछे इतना अच्छा एक एटमॉस्फेयर और जितने भी क्लियरिंग अप होनी थी वो I think हो चुकी है। अब यहाँ से एक मेरी नज़र पॉजिटिव ही रहेगी इन बैंकिंग सेक्टर, क्योंकि अगर हम ये मानते हैं कि अगले 3 साल तक आगे का और अपनी इकोनॉमी कॉन्टिन्यूसली ग्रो करेगी, तो बैंकिंग सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जहां पे ग्रोथ आनी बहुत जरूरी है और आएगी और बहुत लाजमी है। और I think इस सेक्टर में 3 से 5 साल लंबे समय का अगर कोई भी अनुमान लगा के लेके चलना चाहे तो ये सेक्टर काफी अच्छा करेगा। पीछे काफी बीटन डाउन हुआ था, उसके बाद थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट इस सेक्टर में जरूर देखने को मिला है। तो नेट नेट अगर बात करें बैंकिंग सेक्टर मुझे अच्छा लगता है। जहां तक पॉलिसी मैटर की बात है जो आज आने वाली है, मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत बड़े चेंजेस आएंगे, क्योंकि अभी भी कुछ एक international as well as domestic event I think हमारे गवर्नर देखना चाहेंगे, तो प्रोबेबली स्टेटस को रहने की मुझे ज्यादा उम्मीद लगती है इस पॉलिसी में।
बिल्कुल प्रदीप, चलिए हमारे साथ पंकज टिब्रेवाल भी हैं। पंकज, मॉर्निंग टू you, शुक्रिया इस बातचीत में शामिल होने के लिए। Now you know the bigger question is, इस बार कोई एक्सपेक्ट तो कर नहीं रहा है कि इस बार पॉलिसी में कोई भी चेंज होगा, बट ब्रॉडली इस मार्केट में अभी भी आप बुलिश हैं, अगर हैं तो कहाँ पर हैं?
क्लियरली अगर इस मार्केट को देखें तो बजट लोस के बाद ये मार्केट कुछ 15-16% ऊपर है। तो हमारा यह मानना है कि फर्स्ट लेग ऑफ री रेटिंग जो मार्केट में होनी थी वो एक बार हो गई है एंड आगे मार्केट को डायरेक्शन के लिए क्लियरली मानसून कैसे स्पैन आउट करता है उस पर काफ़ी निर्भर करेगा। जो ग्लोबल इवेंट्स लाइंड अप हैं, चाहे वो ब्रिट एग्जिट हो, फेडरल रिजर्व हो या चाइनीज़ पॉलिसी एक्शन नेक्स्ट 2-3-4 महीने में हो, तो वो एक मार्केट को डायरेक्शन देगा। काफ़ी सराहने वाली बात यह है कि चौथे तिमाही के जो नतीजे आए corporate अर्निंग्स के, वो काफ़ी इंकरेजिंग थे और after so many quarter, so many तिमाही के बाद हमने ये देखा कि ex PSU banks corporate Nifty earnings कुछ 13-14% ऊपर थी, तो ये काफ़ी इंकरेजिंग था, इसलिए मार्केट को एक सपोर्ट मिला हुआ है अर्निंग्स के लिए। बट नियर टर्म डायरेक्शन के लिए मानसून और ग्लोबल इवेंट्स पर काफ़ी निर्भर करेगा।
चलिए इस बीच प्रदीप, आपकी राय क्या है? आप सुबह सुबह मॉर्निंग में अगर आप देखें तो आज जिस प्रकार की ओपनिंग है उसके बाद किन किन ट्रेड्स से अपने क्लाइंट्स को राय दी आपने लॉन्ग या शॉर्ट जाने की?
देखिए, बैंक Nifty में वीरेंद्र जो आपने अभी एक बात कही है कि जिस तरीके से 15,800 15,900 के अगर कॉल राइटर अपने आप को हटा रहे हैं तो ये एक बहुत बड़ा साइन मिलेगा। और मैं यही कहना चाहूँगा कि 9 जून की आपको बैंक Nifty की स्ट्राइक प्राइस पे आज दाव लगाना चाहिए।
जी प्रदीप, ओके प्रदीप, बहुत बहुत शुक्रिया। मिस्टर होतचंदानी भी हमारे साथ हैं इस वक्त। मिस्टर प्रदीप होतचंदानी हैं हमारे साथ टेक्निकल से बात करने के लिए। एक और अगर आप देखें टेक्निकल से बात करने के लिए, मिस्टर होतचंदानी, आपने क्लाइंट्स को सुबह सुबह क्या स्टॉक्स एडवाइस किए हैं?
देखिए, तीन स्टॉक मेरे रडार में है। एक तो future lifestyle and fashion limited है, ओवरऑल एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में है और पिछले कुछ दिनों के कंसोलिडेशन के बाद इसने आवरली चार्ट्स पे कल लास्ट our में ब्रेकआउट दिया है, तो यहाँ पे 108 के स्टॉप लॉस से और 121 के टारगेट से buying बनता है। इसके अलावा डेक्कन सीमेंट पे Buy देना चाहूँगा। Mid Cap सीमेंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग पैक रहा है और डेक्कन सीमेंट अपने नए रिकॉर्ड हाई पे है। यहाँ पे भी 775 के स्टॉप लॉस से और 860 875 के टारगेट से buying बनती है। और साथ ही एक आईजी पेट्रोकेमिकल, तीसरा जो सेगमेंट है वो केमिकल स्पेस बहुत स्ट्रॉन्ग रहा है। यहाँ पे आईजी पेट्रोकेम पे buying की एडवाइस रहेगी, 130 का स्टॉप लॉस और 155 का टारगेट।
बिल्कुल। चलिए, इस बीच प्रदीप गुप्ता भी हमारे साथ। नताशा, आपका भी शुक्रिया हमारे साथ इस बातचीत में शामिल होने के लिए। Thanks for joining us. Pradeep, ये जो मानसून रिलेटेड स्टॉक्स हैं, इसमें फर्टिलाइजर केमिकल स्टॉक्स में आपका व्यू क्या है? आज भी हमने देखा मंगलम केमिकल एंड फर्टिलाइजर में काफ़ी अच्छा मूव देखने को मिला है after they have resumed the production, और अगर बम्पर मानसून होता है then definitely ये सारे ही जो स्टॉक्स हैं इसमें फंडामेंटली एक बहुत बड़ा ट्रिगर क्रिएट हो सकता है यहाँ से।
Hello, yeah, I think I lost the voice over here, but
Yeah Mister Gupta, actually I was asking about fertilizer stocks. आज भी मैंगलोर केमिकल एंड फर्टिलाइजर में काफ़ी अच्छा मूव है, they have resumed production, लेकिन ओवरऑल अगर आप देखें मानसून अगर अच्छा साबित होता है तो then the stocks are to watch out for. आपका व्यू क्या है इस समय इन स्टॉक्स पर?
no, Mayur, I think agriculture related all the stocks में I think more or less long term पे मैं बुलिश हूँ। एक तो सबसे बड़ा कारण है कि इस साल हम मानसून को अच्छा देख रहे हैं। प्रेडिक्शन सारी अच्छी आई है, बेहतरीन प्रेडिक्शंस के साथ साथ एक ट्रेंड चेंजर भी आ रहा है अपने लोकल मानसूनों में, एल नीनो से हटके डिफरेंट ट्रेंड में ट्रेजेक्टरी में जा रहा है। तो अगले 2-3 साल अगर मानसून अच्छा रहता है तो एग्रीकल्चर रिलेटेड ग्रोथ डेफिनेटली आनी चाहिए। That is first thing. And second thing, अपनी इकोनॉमी में भी जो पॉलिसीज है, I think pro agricultural आ रही है, तो I think ये जो स्टॉक्स आप नाम ले रहे हैं एग्रीकल्चर रिलेटेड जितनी भी फर्टिलाइजर के स्टॉक्स हैं, I think they should do well.
Mister Tibrewal, mid cap में आपको अपॉर्चुनिटी कहाँ नजर आ रही है इस वक्त? I mean, आप देखिए, जब भी बाजार कोई बड़ा मूव लेता है, जब भी large cap indices, Nifty, Nifty bank और Sensex काफ़ी बड़ा सब्सटेंशियल मूव लेता है, उसके बाद एक डिफरेंशियल क्रिएट हो जाता है between the price performance of large cap and mid cap. And हम देखते हैं कि जब इंडस्ट्रीज, लार्ज कैप इंडस्ट्रीज एक जगह फ्रीज होते हैं, कुछ समय गुजारते हैं, तो वो एक वक्त होता है Mid Cap और Small Cap के चलने का।
आप एग्जैक्टली Q4 numbers के बाद वो सेक्टर्स, वो सेट ऑफ स्टॉक्स जो कि आपको बहुत स्ट्रांगली पॉइज्ड रखते हैं एक बड़े मूव के लिए, कौन से समझते हैं Mid Cap और Small Cap में?
अगर आप नियर टर्म में देखें तो लार्ज कैप और Mid Cap कंपनियों के वैल्यूएशन काफ़ी
मेरा ये मानना है कि
मिस्टर टिबरेवाल, ये प्रश्न आपके लिए था जी।
टाइम के बाद एक सिमिलर लेवल्स पर आ गए हैं। एंड हाँ, सो अगर आज आप देखें तो लार्ज कैप और Mid Cap के वैल्यूएशन काफ़ी एक सिमिलर लेवल पर आ गए हैं। बट नेक्स्ट 2-3 साल का अगर व्यू लें तो आपके दर्शकों से एक आंकड़ा शेयर करना चाहूँगा कि अगर आप BSE 100 companies को देखें तो उनमें करीबन 52 से 53% जो रेवेन्यू है वो आउटसाइड India से आ रही है और अगर BSE 100 के नीचे जाएं तो वो प्रपोर्शन बहुत कम हो जाता है। तो अगर अपने को डोमेस्टिक रिकवरी खेलनी है तो हमें BSE 100 के नीचे वाली कंपनियों में जाना पड़ेगा और वो BSE 101 से लेकर 100 and BSE 300 कंपनियों के बीच में ही हमें वेल्थ क्रिएशन की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। Just to give you some examples कि अगर आज आप पूरा कंस्ट्रक्शन सेक्टर लेना चाहें एक्स L&T, तो आज वो 50,000 करोड़ के मार्केट कैप में आपको अवेलेबल है। आज अगर आप पूरे पाइप सेक्टर को खेलना चाहें तो वो 20,000 करोड़ के मार्केट कैप में अवेलेबल है। आज अगर आप पूरे बियरिंग्स को खेलना चाहें तो वो करीबन 18,000 करोड़ के मार्केट कैप में अवेलेबल है। जहां हमें लगता है कि नेक्स्ट 3-5 सालों में काफ़ी बड़ी ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती है। ये मैं फ्यू एग्जांपल्स दे रहा हूँ सेक्टर वाइज कि Mid Cap Small Cap में over the next 3 to 5 years अगर इकोनॉमी में रिकवरी होती है तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग अपॉर्चुनिटी है। अगर सेक्टर वाइज बात करें तो हमें ऑटो एंग्स में काफ़ी बड़ा स्कोप दिखता है, हमें सीमेंट में काफ़ी बड़ा स्कोप दिख रहा है। अगर NBFC बात करें, रिटेल ओरिएंटेड NBFCs, हमने देखा 2-3 MFIs जो लिस्ट हुए, स्मॉल पेमेंट बैंक्स जो कन्वर्ट होंगे, उनमें कितना बड़ा रनअप आया है लास्ट 1.5-2 महीने के अंदर। और अगर हम कैपिटल गुड्स की बात करें तो हमें लगता है कि यहाँ भी काफ़ी स्कोप है, चाहे वो पंप कंपनियाँ हों चाहे वो बेयरिंग कंपनियाँ हों, वहाँ भी हमें काफ़ी बड़ा स्कोप दिख रहा है। तो अगर नियर टर्म को छोड़ के नेक्स्ट 2, 3, 5 साल की बात करें तो हमें लगता है कि वेल्थ क्रिएशन अपॉर्चुनिटी इस स्पेस में काफ़ी बड़ा मिल सकता है।
मिस्टर गुप्ता, यही प्रश्न मैं आपसे भी ले जाऊंगा। इनफैक्ट अगर आप देखें Q4 numbers जब हमने देखे, अगर मैं Q4 numbers को बारीकी से देखूं और शायद BSE 100 को लेकर बात करूं, आप देखिए top line more or less freeze थे, एग्जैक्टली वही थे जो पिछले काफ़ी समय से थे, पिछले 4-5 क्वार्टर के अगर आप देखें फ्रीज थे, लेकिन एबिटा और एबिटा मार्जिन्स ये Q4 की सबसे बड़ी डेवलपिंग स्टोरी थी। आप ये भी देखिए अगर एक डाउनग्रेड वर्सेस अपग्रेड जो रेशियोज थे वो कितने स्ट्रांग थे इस बार, और वो सब्सटेंशियली अगर आप देखें Q3 से Q4 में बदल रहे हैं। And let's hope for the best के FY17 के फर्स्ट हाफ तक ही और बदले। आपको Mid Cap में सर, Small Cap में कहाँ अपॉर्चुनिटी नजर आ रही है इस वक्त?
ऐसा है, I think ये मार्केट में जो अभी तक जो भी हुआ, अगर मैं ये Q4 के जो लेटेस्ट नंबर सब देखे हैं, उसमें जैसा आपने कहा सही कि टॉप लाइन करीब करीब 5% से बढ़ी है, जबकि बॉटम लाइन सब जगह स्ट्रांग हुई है, स्ट्रेंथन हुई है और डबल डिजिट में ग्रो कर रही है। तो I think ये इम्पैक्ट कंटिन्यूसली देखना चाहेगा और I think सारा एनालिस्ट वर्ल्ड I think एक क्वार्टर और देखना चाहेगा कि how the things are going to improve in near future. आप वास्तव में मैं काफी एनकरेज हूँ इस क्वार्टर, इस तिमाही के नंबरों को देख के, और अगर सेम ट्रेंड अगले तिमाही में भी चलता है तो मुझे लगता है ग्रोथ के आसार काफी अच्छे लग रहे हैं। दो ये ग्रोथ आपने काफी सेक्टर स्पेसिफिक देखी है। I think मैं पंकज ने अभी हमारे जो दूसरे प्रवक्ता है उन्होंने काफी अच्छा डिटेल में इस पर एनालिसिस करके दिया। I think मैं उनके सारे एनालिसिस से पूरी तरह सहमत हूँ। और जहां तक Mid Cap और लार्ज कैप का सवाल है, I think large cap में और Mid Cap में ये सारा गेम मेरे हिसाब से वैल्यूएशन का है। जहां जहां पे वैल्यूएशन चीपर है I think वो स्टोरी बनेगी। और mid cap and small cap में डेफिनेटली अभी भी कई स्टॉक स्पेसिफिक जहां वैल्यूएशन कम है, मिलने के, पैसा बनाने के या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के हिसाब से अच्छे रिटर्न लेने के काफी अच्छे चांसेस रहेंगे।